Hello everyone and once again welcome to Instagram course, myself Umar Tazkeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट Instagram stories. तो प्रैक्टिकली हम लोग नहीं देखने वाले कि Instagram stories हम लोग किस तरीके से अपलोड करते हैं, क्या-क्या हमें सेटिंग्स और क्या-क्या ऑप्शंस हमें मिलते हैं जब हम Instagram stories को अपलोड करने जा रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों को हम लोग नहीं देखने वाले। बेसिकली हम लोग बात करने वाले हैं कि वाई Instagram stories, आखिर क्या बेनिफिट्स हमको मिलते हैं Instagram stories को अगर हम यूज़ करते हैं। तो अगर हमारा कोई बिजनेस अकाउंट है, हम अपने बिजनेस को Instagram के ऊपर ग्रो करना चाहते हैं, तो हमें क्या-क्या बेनिफिट्स मिलते हैं और किस टाइप से कुछ जो डेटा है वो Instagram stories को सपोर्ट करती है। मतलब कि Instagram stories को अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो हमारे सामने क्या डेटा है कि आ, अगर हम इतनी स्टोरीज को यूज़ कर रहे हैं तो किस टाइप से हमारा रिटेंशन रह रहा है, इन सारी चीज़ों को हम लोग देखने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो, आ, एक यहाँ पर आपको ग्राफ दिख रहा होगा which tells us about the retention rates by number of the stories per day. तो ये एक डेटा है जो ये शो करती है कि अप्रॉक्सीमेटली अगर हम 5 स्टोरीज पर डे लगाते हैं, 5 स्टोरीज पर डे अपने अकाउंट में यूज करते हैं, तो लगभग हमें 70% के अराउंड जो है रिटेंशन मिलता है। And this is basically a good thing. कहने का मतलब कि हम Instagram stories को अपनी जो ब्रांड है उसकी विजिबिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए यूज कर सकते हैं। तो पहला बेनिफिट तो हमें ये दिखा कि हम Instagram stories को इसलिए यूज कर सकते हैं और कभी भी हमें बहुत ज़्यादा Instagram stories नहीं यूज़ करनी चाहिए, इतनी Instagram stories नहीं यूज़ करनी चाहिए कि लग रहा है कि भाई 20-25 Instagram stories आपने एक साथ ही यूज़ कर दी, एक साथ ही क्लब कर दी, तो वो चीज़ नहीं करनी है हमें, ठीक है। अगर आप मल्टीपल Instagram stories को पूरे दिन में यूज़ भी करना चाहते हैं, उनको एक साथ आप मत करें, उनको ब्रेक कर दें एक बार के लिए, ठीक है। उसके बाद हम उनको यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही कम भी आपको नहीं यूज़ करना है कि ऐसा भी नहीं करना है कि बिल्कुल एक ही Instagram स्टोरी आपने लगाई, तो 2 4 5 जो Instagram stories है, ठीक है, ऑन एन एवरेज जो आप देख रहे हो 5 Instagram stories for a single day, ये एक अप्रोप्रिएट जो है नंबर है जिसको आप यूज कर सकते हैं। तो ये ब्रांड विजिबिलिटी की बात हो गई। सेकंड जो है, Instagram stories हमारे एंगेजमेंट को बहुत ही ज़्यादा बढ़ाते हैं। हर कोई सोशल मीडिया अकाउंट, आप किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट के ऊपर अगर आप जाते हैं तो आपका पहला जो मेन ऑब्जेक्टिव रहता है वो ये रहता है कि हमें अभी तो अपनी पोस्ट के ऊपर ये जो भी हमारा कंटेंट है उसके ऊपर हमें ज़्यादा से ज़्यादा एंगेजमेंट चाहिए। और जब आप ज़्यादा से ज़्यादा एंगेजमेंट की बात करते हैं तभी आप अपने कंटेंट में कुछ ना कुछ वेरिएशंस लेकर आते हैं। आप चाहते हैं कि आपके जो कंटेंट है उसमें कॉल टू एक्शंस हो, आप चाहते हैं क्वेश्चंस पूछें, आप पोल्स आप चाहते हैं पोल्स को आप यूज़ करें, आप चाहते हैं दूसरे लोगों को टैग करें। तो जितना भी आप अपने कंटेंट में वेरिएशन लेके आते हैं, नई नई चीज़ें आप ट्राई करते हैं, टेस्टिंग करते हैं, नए क्रिएटिव्स को यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ें आप तभी करते हैं जब आपको ज़्यादा से ज़्यादा इंगेजमेंट चाहिए होता है, ठीक है। तो कोई भी सोशल मीडिया अकाउंट हो, कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो, आपकी पहली जो रिक्वायरमेंट होती है वो ये होती है कि हमारी जो पोस्ट, हमारा जो कंटेंट है, लोग उससे इंगेज। अब इंगेजमेंट वहां पर किस टाइप का होना है वो अलग-अलग हो सकता है, जैसे कमेंट हो सकते हैं, शेयर्स हो सकते हैं, तो इंगेजमेंट अलग-अलग हो सकते हैं, बट हमारा ये एक मेन ऑब्जेक्टिव रहता है। तो इसी चक्कर में हम अलग-अलग जो टाइप ऑफ कंटेंट है उनको चूज करते हैं, अलग-अलग कंटेंट की स्ट्रैटेजीज बनाते हैं ताकि जो हमारे अकाउंट्स हैं उनके ऊपर हमें मैक्सिमम इंगेजमेंट मिल सके। तो ये हमारी अप्रोच रहती है।
तो यहाँ पर अगर हम एक टाइप ऑफ कंटेंट फॉर्म की बात करें तो स्टोरीज जो हमारे कंटेंट फॉर्म होता है उसमें बहुत ज़्यादा इंगेजमेंट होता है। मैं आपको रीजंस भी दिखा देता हूँ। जैसे अगर आप यहाँ पर आए और यहाँ पर आप देख सकते हो Instagram अकाउंट के ऊपर मैं हूँ, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं स्टोरी सबसे टॉप में दिखती है, ठीक है। तो स्टोरी सबसे टॉप में दिख रही है आपको, यहाँ पर प्रोफाइल्स में, सर्कल्स में आपको स्टोरीज यहाँ पर दिख रही हैं, तो आप इन पे क्लिक करते हैं तो इन सभी अकाउंट्स के ऊपर एंगेजमेंट आता है, राइट। तो स्टोरीज का प्लेसमेंट भी इस टाइप का होता है कि एंगेजमेंट्स आते हैं। अगर कोई स्टोरीज में टैग करता है, स्टोरीज को यूज करता है, तो उसके नोटिफिकेशंस भी आपको आते हैं, ठीक है। तो अगर आप स्टोरीज को यूज कर रहे हैं तो भी आपके जो फॉलोअर्स हैं उनके पास जो है नोटिफिकेशन जाएगा, तो फिर वहां पर एंगेजमेंट आने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो यहाँ पर आपको अच्छा खासा एंगेजमेंट मिल सकता है। अगर आप रेगुलर जो है स्टोरीज पोस्ट करते जाएंगे ना, तो क्या होगा कि आपकी स्टोरीज हमेशा यहाँ स्टार्टिंग में रहेंगी, ठीक है। आपकी प्रोफाइल हमेशा यहाँ स्टार्टिंग में शो करेगी। तो अगर ये प्रोफाइल स्टार्टिंग में शो कर रही है तो आपको बेनिफिट रहेगा कि ज़्यादा ज़्यादा लोग जो है वो आपकी स्टोरीज से इंगेज हो, ठीक है। तो जो इंगेजमेंट वाला हमारा मेन पर्पस होता है या एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, हमें इंगेजमेंट चाहिए होता है अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के ऊपर, कंटेंट के ऊपर, वो पर्पस भी हमारा स्टोरीज जो है वो हल करती हैं। और उसके अलावा स्टोरीज में आपको इतने वैरायटी ऑफ कंटेंट पोस्ट करने की फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है, अपॉर्चुनिटी ऑप्शन मिल जाता है कि ऑटोमेटिकली स्टोरीज के ऊपर आपको इंगेजमेंट्स अच्छे मिलते हैं। जैसे अगर आप पोस्ट करते हैं तो वहां पर जो कॉल टू एक्शन आपको पुट करने का ऑप्शन मिलता है वो ज़्यादा ज़्यादा कॉल टू एक्शन आप अपने कैप्शन में रख सकते हैं, या इमेज को ही आप इस टाइप से यूज़ करें कि कॉल टू एक्शन के तरीके से उस इमेज को आप यूज़ कर सकते हैं, या वो जो कैप्शन जैसे मैंने बताया उसमें आप कुछ ऐसी लाइंस या कॉल टू एक्शन के एलिमेंट्स अगर आप यूज़ करें तो कर सकते हैं। बट स्टोरीज में आप देखो जैसे यहाँ पर आपको मल्टीपल स्टिकर्स मिल जाते हैं, पोल्स क्रिएट करने का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे यहाँ पर येस नो का एक पोल है, यहाँ पर क्वेश्चन पूछने का एक पोल है। तो these are the pre made call to actions specially designed for stories. तो हम कह सकते हैं कि अगर हम स्टोरीज को स्ट्रैटेजिकली प्रॉपरली यूज करें तो हम बहुत ही अच्छा एंगेजमेंट स्टोरीज के थ्रू ला सकते हैं। जैसे यहाँ पर भी आप देख रहे हो जो एग्जाम्पल्स दिए वो यही शो कर रहे हैं कि किस टाइप से आप स्टोरीज को इंगेजमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज कर सकते हैं। तो पहला जो मैंने आपको बताया कि वाई Instagram stories, पहली चीज रही कि ब्रांड विजिबिलिटी। सेकंड चीज जो है वो ये कि आप ज़्यादा ज़्यादा इंटरेक्शंस ड्राइव कर सकते हैं, आप ज़्यादा ज़्यादा इंगेजमेंट ड्राइव कर सकते हैं, और उसके लिए जो pre made call to actions वगैरह होते हैं, स्टिकर्स वगैरह होते हैं, बड़े सारे ऑप्शंस हमें मिलते हैं, उनको आप यूज़ कर सकते हैं। इसको हम लोग आगे आने वाले वीडियोस में प्रैक्टिकली भी देखने वाले हैं कि स्टोरीज जब आप क्रिएट करने जाते हैं तो वहाँ पर आपको सेटिंग्स में कौन-कौन सी चीज़ें दिखाई देती हैं, तो प्रैक्टिकली आप देख लेंगे तो और ज़्यादा आपको क्लियरिटी हो जाएगी। एक और चीज़ मैं यहीं पे क्लियर कर देता हूँ, कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, जब तक आप उसको प्रॉपरली एक्सप्लोर नहीं करेंगे, देखो उसके फीचर्स आपको एक्सप्लोर करने पड़ेंगे कि यहाँ पर किस किस टाइप के स्टिकर्स हैं, किस किस टाइप के ऑप्शंस हैं। अगर मैं यहाँ पर कोई स्टोरी पोस्ट कर रहा हूँ तो कौन कौन से हमारे सामने ऑप्शंस हैं, अगर मैं कोई पोस्ट यहाँ पर पोस्ट करने जा रहा हूँ तो किस टाइप के ऑप्शंस हैं। जैसे अगर छोटे से ऑप्शन की मैं बात करूँ, क्या हम पोस्ट को जूम इन जूम आउट कर सकते हैं, क्या हम पोस्ट के ऊपर टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, क्या पोस्ट के कैप्शन में जो लिंक लगता है वो क्लिकेबल है या नहीं है, क्या पोस्ट के ऊपर हम कोई लिंक लगा सकते हैं। तो ऐसे सारे ऑप्शंस को आपको एक्सप्लोर करना है, क्योंकि ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं, चाहे वो Instagram की बात करें, चाहे फेसबुक की बात करें, चाहे पिंटरेस्ट की बात करें, चाहे ट्विटर की बात करें, ये प्लेटफॉर्म्स अपने आप को ओवर द टाइम जो है अपडेट करते रहते हैं और नई फीचर्स को ऐड करते रहते हैं, नए ऑप्शंस को ऐड करते रहते हैं। तो ऐसे में ये हैबिट एक्चुअली एक सोशल मीडिया पर्सन के अंदर होनी चाहिए, ऐसे बंदे के अंदर जो सोशल मीडिया में इंटरेस्ट रखता है, सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन मार्केटिंग में इंटरेस्ट रखता है, सोशल मीडिया कंटेंट में इंटरेस्ट रखता है, इसके अंदर ये हैबिट होनी चाहिए कि वो इस इन सारे प्लेटफॉर्म्स को रेगुलरली एक्सप्लोर करता रहे। तो ये आपको एक हैबिट भी अपने अंदर डालनी चाहिए। देन थर्ड इज जो बेनिफिट्स की हम लोग बात कर रहे हैं Instagram stories के और बेनिफिट में, तो जो तीसरा बेनिफिट है वो according to your objective you have options to put CTA on it. ठीक है, जो भी आपका ऑब्जेक्टिव है, अगर आप जो है कोई अपनी वेबसाइट वगैरह उसके ऊपर अगर आप ट्रैफिक लाना चाहते हैं तो आपका सीटीए का ऑप्शन आपके पास होगा कि भाई आप लिंक्स वगैरह वहाँ कर सकते हैं, स्टिकर्स वगैरह, अगर आप पोल्स वगैरह क्रिएट करने चाहते हैं तो स्टिकर्स वगैरह के ऑप्शंस वहाँ पर होते हैं, जिफ्स वगैरह वहाँ पर जो है वो शो करा सकते हैं। तो ऐसे बड़े सारे ऑप्शंस होते हैं। तो अकॉर्डिंग टू योर ऑब्जेक्टिव, जो भी आपका ऑब्जेक्टिव है उसके अराउंड आपको सीटीएज मिल जाते हैं। Instagram stories analytics is there. ठीक है, तो एक और बेनिफिट ये है कि पोस्ट का एनालिटिक्स तो हम लोग देखते ही हैं कि पोस्ट की हमारी रीच किस टाइप की हुई, इंगेजमेंट्स किस टाइप के हुए। सिमिलरली हमारे सामने जो हमारी स्टोरीज होती है उनका भी प्रॉपर एनालिटिक्स होता है। तो आपके पास ये भी ऑप्शन हो सकता है कि अगर आपने किसी भी चीज़ को टेस्ट किया है, फॉर एग्जाम्पल आपने एक प्लान बनाया कि मुझे इस इस टाइप का जो कंटेंट है वो फॉर अ वीक पोस्ट करना है, या दस दिन के लिए पोस्ट करना है, या पंद्रह दिन के लिए पोस्ट करना है। After that you have those numbers, you have that analytics, जिसको यूज करके आप फर्दर जो है इंप्रूवमेंट कर सकते हैं और देख सकते हैं कि आपकी वो जो प्लान था या स्ट्रैटेजी थी वो ठीक तरीके से काम करी कि नहीं। तो Instagram stories सेपरेटली प्रेजेंट है जिसको आप बहुत ही अच्छे पोटेंशियल पे यूज कर सकते हैं। Then Instagram stories can be further use as highlights. Highlights के बारे में मैंने आपको बताया था, तो फर्दर आप उसको एज हाईलाइट, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने एक छोटी सी इमेज लगा रखी है, फैशन, नेचर, टिप, तो इन सारी चीज़ों के तरीके से आप की जो स्टोरीज है जो 24 घंटे के बाद जो है वो एक्सपायर हो जाती है, वहाँ से गायब हो जाती है, उसको आप हाईलाइट्स में यहाँ पर शो करा सकते हैं अपनी प्रोफाइल पे। You can add swipe up links to stories, जैसे मैंने बताया, बट इसके लिए कुछ आपको जो है कुछ मिनिमम एलिजिबिलिटी होती है, जैसे टेन के फॉलोअर्स की, वो आपको कंप्लीट करनी पड़ेगी। You should also create content plan and calendar for stories. जिस तरीके से हम लोग पोस्ट के लिए जो है सेपरेट कंटेंट कैलेंडर बनाते हैं कि कब हमें कौन सी पोस्ट करनी है और उस पोस्ट का ऑब्जेक्टिव क्या होगा और उस पोस्ट से हम क्या चीज एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ठीक है, पोस्ट हमें करनी है, उस पोस्ट का ऑब्जेक्टिव क्या है और उस पोस्ट के रिलेशन में हमारे लिए कौन सी ऐसी मेट्रिक है जिसको हम स्टडी करेंगे। जैसे अगर हमने कोई पोस्ट डाली और हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि इस पोस्ट के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा इंगेजमेंट आए, तो फिर हम मेजर किस चीज़ को करेंगे, हम मेजर करेंगे लाइक्स को, हम मेजर करेंगे शेयर्स को, ठीक है, हम मेजर करेंगे कमेंट्स को। वहीं पर अगर हम बात करेंगे नहीं भाई इस पोस्ट को हमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना है, इन दैट केस हम जो मेट्रिक मेजर करेंगे वो रीच करेंगे। तो हमारे ऑब्जेक्टिव क्या है?
और किसी भी स्पेसिफिक पोस्ट को लेकर, किसी भी स्पेसिफिक कंटेंट को लेकर हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है और उससे रिलेटेड जो मैट्रिक है वो कौन सी है। क्योंकि ऑब्जेक्टिव तो हमने डिफाइन कर दिया, बट वो ऑब्जेक्टिव मीट हो रहा है या नहीं वो तो कोई ना कोई जो मैथमेटिकल नंबर है वो जस्टिफाई करेगा ना, ठीक है, एक मैट्रिक होगी वो जस्टिफाई करेगी। तो उसके लिए ज़रूरी है कि जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स होते हैं उनके साथ साथ हम मैट्रिक भी डिफाइन करें। साथ ही साथ कंटेंट प्लान और कैलेंडर दोनों ही हमें बनाना है ताकि हम उनको भी मेजर कर सकें और एक प्रॉपर वे में जो हमारी प्लानिंग है वो हो सके। अदरवाइज आप उठोगे और देखोगे कि हमें आज कोई स्टोरी पोस्ट करनी है, आप रैंडम सी स्टोरी पोस्ट कर दोगे, ऐसी चीज़ें काम नहीं करती। आपको प्रॉपर उसका जो है कैलेंडर बनाना होगा, प्रॉपर आपको उसका कैलेंडर प्लान बनाना होगा कि हमें कब कौन सी स्टोरी जो है उसको पोस्ट करना और उसका पर्पस क्या रहेगा। सो गाइज आई बिलीव अभी आपको बात समझ में आ गई होगी कि स्टोरीज के बेनिफिट्स क्या हैं। अगले वीडियो में जब हम लोग प्रैक्टिकली देखने वाले हैं कि स्टोरीज जब हम लोग क्रिएट करने जा रहे होते हैं हमें कौन-कौन से ऑप्शंस दिखते हैं, उनको हम लोग प्रैक्टिकली देख लेंगे। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.